शलगम भी डालूंगी, मूली भी डालूंगी, लहसुन छील रखी है मैंने। साग हमारा पिस गया है। ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਬਣਾਉਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਸਟਾਈਲ ਵਿੱਚ ਸਰਸੋਂ ਦਾ ਸਾਗ ਤੇ ਮੱਕੇ ਦੀ ਰੋਟੀ ਤੇ ਛੇਤੀ ਛੇਤੀ आ जाइए फिर। सबसे पहले हम साग उबालेंगे, उसके लिए हमने गैस ऑन करके कुकर ऊपर रख देना है। जब कुकर अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें हमने थोड़ा सा तेल डालना है या घी, आप जो भी यूज़ करें। देसी घी में बनाएं तो ज़्यादा अच्छा बनता है। मैंने ये एक चम्मच जितना ही लिया है, एक से डेढ़ चम्मच। अब घी हमारा गर्म हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी हींग। हमारा हींग जो है अच्छे से भुन गया है, इसमें बहुत अच्छी खुशबू आ रही है हींग की। इस स्टेज पे हम जो ये कटा हुआ साग है मैंने अच्छे से धो रखा है, अच्छे से साफ करके अब इसको हम इसमें डाल देंगे। अभी मैं आधा साग डालूंगी, जितना टोटल साग है मेरा उसका मैं आधा साग डाल रही हूँ। और इसके बाद इसमें कुछ सामान और डलेगा जो सीजनल सब्जियां हैं हमारी। अब मैं क्या करूँगी, मेरे पास ये सामान है, इसमें मैं शलगम भी डालूंगी, मूली भी डालूंगी, लहसुन छील रखी है मैंने कुछ कलियां और मिर्चें हैं। मिर्च आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं, तीखा या हल्का जैसे भी आपको चाहिए। और ये अदरक है, इसको मैं कद्दूकश करके अब आधी जो मैंने ये साग भरा है ना इसके ऊपर डालूंगी। अब हमने शलगम लिया है, अब इस शलगम को कद्दूकश करेंगे। ऐसे तो शलगम देखो ना बच्चे खाते हैं ना बड़े खाते हैं। इस तरह से साग में डाली जाती हैं सारी सीजनल सब्जियां जितनी भी हैं, और बच्चों के अंदर बड़ों के अंदर सबके अंदर जाती है साग के साथ, और स्वाद भी लगता है इससे। जो मैं ये सामान डाल रही हूँ ना, इससे बहुत बढ़िया साग बनता है। पंजाबी जो वो ऐसे ही बनाते हैं, उसमें सब कुछ डालते हैं। अब मैं हरी मिर्च को काटूंगी, आप बड़ी बड़ी भी काट सकते हैं क्योंकि ये तो साग में उबल के ना घुल जानी है मिर्चें। अब हमारा इधर देखिए ये साग जो है थोड़ा सा उबल भी गया है, सूस भी गया है थोड़ा सा, ताकि हमारा और भी सामान इसमें साग का आ जाए। अब इस स्टेज पे डालूंगी मैं मूली और शलगम। शलगम आप साग के हिसाब से डालना, अगर आपका एक किलो साग है तो एक शलगम बहुत है, ज़्यादा डाल दिया तो मीठा बन जाता है। उसके बाद ये हरी मिर्चें और अदरक, लास्ट में डालेंगे हम लहसुन। इसको मैंने छिल रखा है और कलियां हैं खाली, क्योंकि ये भी साग में उबल जाता है, अच्छे से मिक्स हो जाता है।
अब मूली, शलगम, अदरक, मिर्च ये सब डाल के साग को ऐसे हिला दें और ऊपर से जो बाकी का साग है कटा हुआ वो डालना है। इस साग में मैंने पालक एक गड्डी, एक गड्डी बाथू और दो गड्डी सरसों की ली है। लगभग ये एक से डेढ़ किलो जितना साग होगा। और जो हम इस तरह से हींग का तड़का पहले लगा के साग को उबालते हैं ना, तो उससे क्या होता है, जो साग बासी भी हो जाता है ना तो वो वाई नहीं करता किसी तरह से भी शरीर को। इसलिए पंजाबियों में हमेशा पहले से ही हींग का तड़का लगाया जाता है। जब साग ये अच्छे से उबल जाएगा, मैं एक सीटी दूंगी, उसके बाद इसे कम सेक पे रख दूंगी और धीरे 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 करता रहेगा बीस से पच्चीस मिनट। जब ये साग बन जाएगा उसके बाद हम इसको दोबारा से तड़का लगाएंगे, दोबारा से फिर हींग यूज़ होगी, लेकिन इस टाइम हींग डालने से ये वाई नहीं करेगा किसी तरह से भी। आप बाद में भी ये साग खा सकते हैं। जैसे कहते हैं ना बासी चीज़ अच्छी लगती है कोई कोई, जैसे कढ़ी है, साग है, इस तरह से ये साग बनाओगे तो बहुत ही टेस्टी बनेगा और नुकसान भी नहीं करेगा। पूरे साग को अच्छे से हिला लेना है। इसमें थोड़ा सा पानी डाल देना है क्योंकि करने के लिए हमें पानी डालना पड़ेगा। अब इसमें हम डालेंगे नमक अपने स्वाद अनुसार। इसको अच्छे से हिला के मिक्स करके कुकर को हम बंद कर देंगे और एक विसल आने देंगे। एक विसल आने के बाद हमने गैस का सेक जो है वो कम कर देना है और इसको पंद्रह बीस मिनट तक हमने ऐसे नीम सेक पे रंधने देना है साग को, जिसको बोलते हैं कि इसमें साग जो है धीरे धीरे रंधता है और उसका टेस्ट जो है ना बहुत अच्छा आता है। तो हमेशा एक विसल आ जाने के बाद सेक को कम कर दो और दस से बीस मिनट तक इसको आप ऐसे ही सेक पे छोड़ दो। साग हमारा उबल गया है। अब मैं आपको दिखाती हूँ ढक्कन खोल के। अब इस साग को या तो हम हैंडी से कर लेंगे, अच्छे से इसको पीस लेंगे हैंडी के साथ, जितना भी आप करना चाहते हो उस हिसाब से रख सकते हैं, लेकिन मैं जो है इससे पीसूंगी। ये लकड़ी का जो आता है इसको घोटना बोलते हैं, इससे साग घोटा जाता है पंजाबियों में। तो मेरे घर में ना सबको थोड़ा सा मोटा मोटा साग पसंद है, पतला कोई भी नहीं लेता, इसलिए मैं थोड़ा सा मोटा रखती हूँ। आप लोगों को जैसा भी पसंद हो आप उस हिसाब से कर, कर सकते हैं कि मोटा रखो चाहे ज़्यादा पीसी कर लो। आप इसको मिक्सी में भी कर सकते हैं, इससे थोड़ा टाइम ज़रूर लगता है, लेकिन हमारे घर ये रंधा हुआ साग ऐसे ही खाते हैं, तो इसलिए मैं आपको सब इसी तरह से बता रही हूँ।
साग हमारा पिस गया है। अब जो है ये इस तरह से हो गया है। ये देखिए मैं कड़छी से दिखा रही हूँ आपको, मैंने थोड़ा मोटा मोटा रखा है। आपके घर में जैसे खाते हो आप वैसे कर लेना, अगर थोड़ा बारीक खाते हैं तो इसे बारीक कर लेना। हमारे घर में ऐसे खाते हैं थोड़ा मोटा मोटा, तो मैं ऐसा ही बनाती हूँ। साग को हम साइड में रख देंगे। साग हमारा पिस गया है। अब हम करेंगे तड़के की तैयारी। गरम हो जाने के बाद, बर्तन गरम हो जाने के बाद हम इसमें घी डाल देंगे। घी गरम हो गया है, इसमें आप डालेंगे जीरा और थोड़ा सा डालेंगे हींग। हमने हींग पहले भी डाला था जब उबाला था, तो अब हम हींग उसी हिसाब से डालेंगे। हींग और जीरा जो तिड़क गया है, हींग की खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। अब हम डालेंगे इसमें अदरक, ये पिसी हुई, कटी हुई, सॉरी, बारीक बारीक काट रखी है मैंने। और इसको एक से दो मिनट अच्छे से भून लेंगे घी में, इसका बहुत अच्छा सी खुशबू आ जाएगी अदरक की इसमें। उसके बाद हम डाल देंगे इसमें हरी मिर्च, और हरी मिर्च को भी एक दो मिनट भून लेंगे घी में अच्छे से, क्योंकि बाकी सामान तो हमने उबलते हुए भी डाला था, अदरक भी, लहसुन भी, मिर्च भी, सब डाला था हमने। तो मैं क्या करती हूँ, आधे साग को तो जो तड़का लगाती हूँ ना वो टमाटर का लगाती हूँ, जो ताज़ा साग होता है, जैसे मैंने अभी उबाला और साथ साथ मैं तड़का लगा रही हूँ। तो ताज़े साग के जब भी मैं बनाती हूँ तो तब हम टमाटर का तड़का लगाते हैं। अब मैं क्या करूँगी, अब इस स्टेज पे डाल दूंगी ये टमाटर। अब इसमें हम डालेंगे लाल मिर्च और थोड़ा सा नमक। इस टमाटर वाले तड़के में मैं ये साग डालूंगी जो हमारा ताज़ा साग है, जो मैंने अभी उबाला है। और आधे साग को मैं बाद में जब बासी हो जाता है प्याज वाला तड़का लगाती हूँ, उसका टेस्ट बिल्कुल डिफरेंट आता है। और जो ये टमाटर का तड़का है ताज़े वाला, इसका बिल्कुल डिफरेंट आता है। आप ट्राई करना, जो बासा साग होता है वो प्याज वाला ज़्यादा उठता है और ताज़ा जो साग होता है वो टमाटर वाला ज़्यादा उठता है। अब टमाटर को हम थोड़ी सी देर ढक देंगे। अब हम मक्की के आटे की तैयारी करते हैं, इसको गूँथ लेंगे। मक्की में मैंने नमक और काली मिर्च डाल दी है। अब इसको हल्के कोसे पानी से इसको गूंथना है। कोसे पानी से आटे को इसलिए गूंथा जाता है कि रोटी जो है एक तो मुलायम रहती है और टूटती नहीं है, आराम से अच्छी सी रोटी, गोल गोल रोटी बन जाती है।
आटा हमारा हो गया है। अब इसको हम थोड़ी सी देर ढक के रख देंगे। टमाटर गल गए अच्छे से। अब इसमें हम ये साग मिक्स कर देंगे। अब इसको हम वापस से ढक देंगे ताकि जो सारे फ्लेवर हैं वो घुल मुल जाएं इसमें। दो मिनट के बाद हमारा साग तैयार हो गया है। देखिए कितना अच्छा कलर आया हुआ है इसमें, खुशबू भी इतनी अच्छी आ रही है साग की। तवे को एक तरफ हम गरम करने रख देंगे और दूसरी तरफ इस आटे को अच्छे से मैश करेंगे। मक्की का आटा हमारा तैयार हो गया है। इसको मैं बिल्कुल आसान तरीके से बताऊंगी आपको कैसे बनानी है। आप बहुत आराम से, जो नहीं भी बना सकते ना, बड़े प्यार से बना लेंगे इसको। इसके लिए हम क्या लेंगे, ऐसे एक पन्नी ले लेंगे साफ सुथरी, उसको धो लेंगे अच्छे से, सुखा लेंगे। उसके बाद मैं क्या करती हूँ, एक पानी रख लेती हूँ साथ में इस तरह से थोड़ा सा, और इस पन्नी के ऊपर ऐसे हाथ से ऐसे ऐसे पानी को लगा देती हूँ। पन्नी पे ऐसे पानी लगाइए और इस गोले को पन्नी के ऊपर रख के हाथ से ऐसे धीरे धीरे दबाएं। देखिए ये फैलता जाएगा। आपको जहां भी लगे वहां पे हल्का सा पानी से गीला कर लें हाथ और फिर इसको ऐसे वापस से दबाएं। और जो ये फिंगर्स दिख रही है ना, ये इतनी अच्छी लगती है सिकी हुई, मतलब इसका कलर भी बड़ा अच्छा आता है। अब हम तवा गरम है, इसके ऊपर घी डालेंगे। आप अगर तेल चाहें तो तेल भी डाल सकते हैं, जो आपकी इच्छा हो, पर makki ki roti ना घी में बहुत अच्छी बनती है। अब इसको जो हमने बेल लिया ना, इसको बड़े प्यार से ऐसे पन्नी को उठाएंगे, ऐसे हाथ पे शिफ्ट करेंगे। के बाद इस पे तवे पे आराम से डाल दीजिए। चारों तरफ हम हल्का हल्का सा घी लगा देंगे। तवे से ऐसे धीरे धीरे छुड़ा लेंगे इसको और एक से दो मिनट सिकने देंगे। एक से दो मिनट हो गया है। अब हम इसको धीरे से ऐसे लेंगे और इसको ऐसे पलट देंगे और फिर हल्का हल्का घी चारों तरफ से फिर लगा देंगे हम, और इसको ऐसे धीरे धीरे हिला के ऐसे ऐसे सेकते जाएंगे।
अब ये और सिकेगा थोड़ी देर। हल्का सा घी लगा के इसके ऊपर आराम से इसको ऐसे पलट देंगे और ऐसे हिलाते हुए इसे मक्की की रोटी को सेकते जाएंगे। ये मक्की की रोटी हमारी सिक गई है। अगर करारा खानी चाहते हैं तो इसको और अच्छे से सेक लें, थोड़ा सा और घी डाल लें।
Thank you for watching. Recipe पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने अच्छे अच्छे कमेंट से मेरा कमेंट सेक्शन भर देना। Bye bye.